करीब 55 दिन बाद झाबुआ पुलिस ने आखिरकार अग्रवाल के विजय पांचाल हत्याकांड का खुलासा कर दिया है। आपको बता दें कि 13 अगस्त को मेघनगर के समीप रेलवे ट्रैक पर एक शव बरामद हुआ था। ये शव विजय पांचाल का था और तब से लेकर अभी तक लगातार पुलिस कोशिश कर रही थी कि इस हत्याकांड के तह में पहुँचा जाए, लेकिन पुलिस को कोई क्लू नहीं मिल पा रहा था। अब जाकर इस मामले का खुलासा हो गया है। आपको बता दें कि इसको लेकर पांचाल समाज में काफ़ी आक्रोश था। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को ज्ञापन दिया गया, एसपी को ज्ञापन दिया गया। मुख्यमंत्री ने थांदला के मंच से भी ये कहा था कि हत्यारों को जल्दी पकड़ा जाएगा। अंततः पुलिस को कामयाबी मिली है और ये हत्याकांड का खुलासा हो गया है।
मैं पांचाल समाज को विश्वास दिलाता हूँ, जो भी अपराधी होंगे पकड़े जाएँगे। मैं स्पेशल टीम बनाऊँगा और छोड़ूँगा नहीं, चाहे कोई भी हो जाए। गुंडे, बदमाश, अपराधी, माफिया अब बचेंगे नहीं किसी भी कीमत पर।
तो पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए इस पूरे हत्याकांड का खुलासा किया है। एसपी झाबुआ आगम जैन ने कंट्रोल रूम में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की। उसमें उन्होंने इस हत्याकांड का खुलासा करते हुए क्या कहा, सुनिए।
तेरह अगस्त को मेघनगर थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक घटना घटी थी, जिसमें कि एक व्यक्ति था विजय पंचाल नाम का, उसकी बॉडी मिली थी और उसके बाद उसमें अपराध पंजीबद्ध हुआ था। उसके बाद से लगातार हमारी पुलिस की टीम उसमें कार्य कर रही थी। अपराध को हमें शीघ्रातिशीघ्र निराकरण करना है, इसके संबंध में माननीय मुख्यमंत्री जी महोदय द्वारा भी निर्देशित किया गया था, हमारे वरिष्ठ अधिकारी हैं उनके द्वारा भी निर्देशित किया गया था, जिसके तारतम्य में हमने एसआईटी का गठन भी किया।
अब आपको बताते हैं कि जो हत्या के पीछे दो वजह जो पुलिस ने बताई है वो ये है कि कालीबाई नाम की जो महिला है, जो कि कत्था फैक्ट्री जहाँ पे विजय काम करता था, उसके रास्ते में ट्रैक पे कहीं रहती थी। पुलिस की कहानी ये है कि कालीबाई और विजय के बीच में अच्छी बातचीत शुरू हो गई, दोस्ताना संबंध शुरू हो गए और इन्हीं संबंधों की भनक जब कालीबाई के पति अमर सिंह को लगी तो उसे ये बात बर्दाश्त नहीं हुई। उसने ये तय किया कि वो जो विजय है उसको रास्ते से हटा देगा। उसके लिए उसने अपने दोस्त कालू से संपर्क किया। कालू से कहा गया कि अगर वो कुछ अपने दोस्त ले आए जिन्हें वो इस हत्या के बदले शराब पिलाएगा और इस काम में वो मदद कर दें तो वो आभारी रहेगा। कालू ने ऐसा ही किया। उसने अपने दो दोस्तों को चुना। उसके दोस्त उसके साथ आए और घटना के दिन 13 अगस्त को इस वारदात को अंजाम दिया। वारदात को अंजाम देते समय बाकायदा पत्थरों का इस्तेमाल किया गया, फटी हुई लकड़ी का इस्तेमाल किया जाए ताकि चोट ज़्यादा लगे। आपको बता दें कि कालू ने अपने साथी सुनील और नरेश को बुला लिया।
शराब पीने के लालच में ये इस हत्या में शामिल हो गए। विजय की जघन्य हत्या करने के बाद शव को उन्होंने वहीं पर रेलवे ट्रैक के समीप फेंक दिया ताकि ये लगे कि ये ट्रेन से टकराकर हादसे में हुई एक मौत है। लेकिन कहते हैं कि देर सबेर पुलिस पहुँच ही जाती है और पुलिस के अनुसार करीब पचपन दिन बाद उसे मुखबिरों की सूचना के आधार पर और पूछताछ के आधार पर अंततः ये सफलता मिली।
विजय फैक्ट्री में काम करता था। फैक्ट्री में ही काम करते समय वो दिन में रेलवे स्टेशन की तरफ ही एक महिला रहती थी, कालीबाई करके, उससे मिलने जाता था। और इसके बारे में जब उसके पति को, कालीबाई के पति को, अमर सिंह को पता चला तो उसने अपने साथ में अन्य दो तीन मित्रों को लेकर के इसकी पूरी साजिश रची। और जब तेरह तारीख को विजय मिलने के लिए जा रहा था तो रेलवे पट्टी का वो हिस्सा जो घटना स्थल है वहाँ पर घटना की पत्थर से और लकड़ी होती है जिसको फाचरा कहते हैं, उसके माध्यम से उसके सर पर वार किया और घटना को अंजाम दिया। इसमें मुख्य जो आरोपी हैं वो अमर सिंह जो महिला का पति है, महिला कालीबाई, और बाकी जो साथ में उनने जिन्होंने सपोर्ट किया है कालू, सुनील और नरेश हैं, सभी आरोपी जो हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं।
अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर पुलिस को पचपन दिन क्यों लगे, पुलिस को एसआईटी बनानी पड़ी, मुख्यमंत्री के निर्देश लेने पड़े, तो इतना वक्त क्यों लगा? दरअसल ये केस इतना आसान नहीं था। वजह ये थी कि कालीबाई मोबाइल का इस्तेमाल नहीं करती थी पुलिस के अनुसार, और मोबाइल का इस्तेमाल न करने से विजय की कॉल डिटेल में कहीं पर ऐसा नहीं मिला जिससे पुलिस को कोई क्लू मिले और पुलिस आगे बढ़ पाए। तो जो मैनुअल तरीके से पुलिसिंग थी वही की गई, सूचना संकलन किया गया, सूचना तंत्र को सक्रिय किया गया, कई दौर की पूछताछ हुई और उसके बाद जाकर ये केस डिटेक्ट हुआ। पुलिस का कहना है कि अपनी बाइक को दूर रखकर विजय अपनी दोस्त काली से मिलने जाता था और यही बात अमर सिंह को पता चल गई थी और यही वजह है कि हत्या के दिन शव अलग मिला और बाइक अलग मिली। इससे भी भ्रम पैदा हुआ, पुलिस भी कंफ्यूज हुई और यही खुलासे में देरी की वजह रही। हालाँकि कई लोग अभी भी पुलिस की इस कहानी पर भरोसा नहीं कर रहे हैं, वो एक अलग विषय है, लेकिन जो पुलिस ने खुलासा किया वो ये है जो हमने आपको बताया।